नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज तक आपने Vodafone Idea कंपनी के कर्जे के बारे में सुना होगा कि इतने लाख करोड़ रुपए का कर्जा Vodafone Idea कंपनी के अंदर है, लेकिन फाइनली गवर्नमेंट की तरफ से एक रिपोर्ट को पब्लिश किया गया है जहां पर 2021-22 फाइनेंशियल के अंदर भारत के अंदर जो भी टेलीकॉम कंपनी ऑपरेट करते हैं, Reliance Jio, Airtel, Vodafone Idea, BSNL, Tata tele service, ये जो सारे कंपनीज है ये ओवरऑल कितना डेफ्ट के अंदर है, मतलब कितना कर्जे के अंदर है, पूरा डिटेल्स या पूरा रिपोर्ट को यहाँ पर पब्लिश किया गया है। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके फेवरेट टेलीकॉम कंपनी आज के डेट के अंदर कितने कर्जे के अंदर है, इस वीडियो को देखिए और मैं पूरा डिटेल्स इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। और ये पूरा सरकारी इन्फॉर्मेशन है, तो यहाँ पर मैं मेरे मन से कुछ भी नहीं बताऊंगा, जो भी डिटेल्स है मैं आपके सामने रखूंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, PTI की रिपोर्ट के मुताबिक आज के डेट तक भारत के अंदर जो भी टेलीकॉम कंपनी ऑपरेट करते हैं, सिर्फ 2021-22 फाइनेंशियल ईयर के अंदर ये जो सारी कंपनीज है, टोटल कर्जे का अमाउंट जो है वो है चार लाख सत्रह हजार करोड़ रुपए। मैं टोटली बता रहा हूँ, चार लाख सत्रह हजार करोड़ रुपए का टोटल कर्जा है सिर्फ 2021-22 फाइनेंशियल ईयर के अंदर। तो टेलीकॉम सेगमेंट जो है वो एक हाईली टैक्सेस सेगमेंट है। उसी के साथ भारत के अंदर जो टैरिफ स्ट्रक्चर है, मतलब जो प्लान्स का प्राइसिंग है, वो कंपेरेटिवली काफ़ी सस्ता है अगर मैं दूसरे कंट्रियों की बात करता हूँ उससे। तो ओवरऑल अगर मैं बात करता हूँ तो टेलीकॉम कंपनी को डेफिनेटली अपने सर्विसेज को और भी ज़्यादा बेटर प्रोवाइड करने के लिए कर्जा लेना पड़ता है। और ये जो कर्जे का अमाउंट है ये भारत के अंदर काफ़ी ज़्यादा है अगर मैं सिर्फ टेलीकॉम सेगमेंट की बात करता हूँ। तो ओवरऑल हर कंपनी के अंदर कितना कितना कर्जा है मैं पूरा डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ धीरे धीरे। सबसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ डेप्थ है, सबसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ कर्जा है Vodafone Idea कंपनी के अंदर। Vodafone Idea कंपनी के अंदर सबसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ कर्जा है, जिसका टोटल अमाउंट है one lakh ninety one thousand seventy three point nine crore रुपए। One lakh ninety one thousand seventy three crore rupees, मतलब सिर्फ Vodafone Idea कंपनी के अंदर कर्जे का अमाउंट आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना ज़्यादा अमाउंट ऑफ कर्जा Vodafone Idea कंपनी के अंदर है। इसके बाद अगर मैं Reliance Jio कंपनी की बात करता हूं तो Reliance Jio कंपनी का जो कर्जे का अमाउंट है वो कंपेरेटिवली काफ़ी कम है। 42,486 करोड़ रुपए का कर्जा Reliance Jio के अंदर है 2021-22 फाइनेंशियल ईयर तक। उसके बाद एयरटेल कंपनी का भी कर्जे का अमाउंट उतना मतलब कम नहीं है, काफ़ी ज़्यादा अमाउंट ऑफ कर्जा है एयरटेल कंपनी के अंदर। फिर भी कंपनी का फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी अच्छा है और इसी कारण से हम एयरटेल को डेंजर जोन से बाहर रखते हैं। एयरटेल कंपनी के अंदर एक लाख तीन हज़ार चार सौ आठ करोड़ रुपए का कर्जा है एयरटेल कंपनी के अंदर एक लाख तीन हज़ार चार सौ आठ करोड़ रुपए का। और अगर मैं BSNL कंपनी की बात करता हूं तो 40,400 करोड़ रुपए का कर्जा सिर्फ BSNL कंपनी के अंदर है। इसके बाद आपको पता है टाटा कंपनी भी टेलीकम्युनिकेशन सेगमेंट के अंदर है और टाटा कंपनी अभी के टाइम के अंदर अपने बी टू बी सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहा है जिसका नाम है टाटा टेली सर्विस।
अभी देखिए टाटा टेली सर्विस महाराष्ट्र के लिए एक अलग सेगमेंट है और बाकी पूरे भारत के लिए अलग सेगमेंट है। तो पूरे भारत के लिए जो टाटा टेली सर्विस है उसके अंदर कर्जे का अमाउंट twenty thousand one sixty two crore रुपए और सिर्फ टाटा टेली सर्विस का जो महाराष्ट्र सेगमेंट है वहाँ पर कर्जा है nineteen thousand seven zero three crore रुपए। तो ओवरऑल अगर मैं बात करता हूं तो चार लाख सत्रह हज़ार करोड़ रुपए का टोटल कर्जा है भारत के टेलीकॉम सेगमेंट के अंदर, जहां पर Jio, Airtel, Vodafone Idea, BSNL, Tata tele service ये पांच कंपनियां। तो और ये जो रिपोर्ट है ये PTI की तरफ से पब्लिश किया गया है और 2021-22 फाइनेंशियल ईयर के अंदर है। दोस्तों इसके पीछे का मेन कारण बताया गया है टेलीकॉम कंपनी को इतना ज़्यादा कर्जा लेना पड़ता है क्योंकि भारत के अंदर टैरिफ हाइक नहीं होता। भारत के अंदर जो टैरिफ सिस्टम है आपको ओवरऑल लग रहा होगा कि भाई कितना ज़्यादा पैसा हमसे लिया जा रहा है, लेकिन अगर मैं दुनिया के बाकी देशों से कंपेयर करता हूं तो भारत का जो इंटरनेट के कॉस्ट कह लो या कॉलिंग कॉस्ट कह लो वो काफ़ी कम है as compare to other countries in the world. तो हर एक टेलीकॉम कंपनी बार बार ये चाहते हैं कि वो अपने प्लान्स का प्राइस हाइक करे, टैरिफ हाइक करे, लेकिन भारत का जो सिनेरियो है उसे देखते हुए कोई भी टेलीकॉम कंपनी एक बार में टैरिफ हाइक नहीं कर पाते। दो बार हालांकि टैरिफ हाइक हो चुका है, प्राइस हाइक हो चुका है प्लान्स का, लेकिन उसके बाद भी टेलीकॉम कंपनी का एवरेज रेवेन्यू दो सौ रुपये से कम है और इसी कारण से टेलीकॉम कंपनीज का ओवरऑल जो प्रॉफिट है वो यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलता। उसी के साथ साथ टेलीकॉम सेगमेंट एक हाईली टैक्सेस सेगमेंट है, हर एक जगह के अंदर टैक्स देना होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप स्पेक्ट्रम खरीदने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर ह्यूज अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट लगते हैं, क्वार्टरली प्रॉफिट कमाते हैं उसका एजीआर दो, लाइसेंस फी दो, स्पेक्ट्रम यूजेस चार्जेस दो। तो ओवरऑल अगर मैं बात करता हूँ तो काफ़ी ज़्यादा टैक्स यहाँ पर देना पड़ता है गवर्नमेंट को। तो हर एक टेलीकॉम कंपनी ये चाहते हैं कि गवर्नमेंट जो ये टैक्सेस का सिलसिला है ये थोड़ा सा कम करे। हालांकि 2021 के अंदर एक रिवाइवल पैकेज का घोषणा किया गया था और Vodafone Idea कंपनी का 33.44% का स्टेक भी गवर्नमेंट ने यहाँ पर ले लिया ताकि भारत के अंदर डुओपोली क्रिएट ना हो। लेकिन ये जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है ये बिल्कुल भी सस्टेनेबल नहीं है। हर एक टेलीकॉम कंपनी के जो मतलब ओनर है उनकी तरफ से बताया गया है कि कुछ सोचना होगा टेलीकॉम सेगमेंट को बचाने के लिए, क्योंकि आने वाले टाइम के अंदर टेलीकॉम सेगमेंट एक बैकबोन होने वाला है। जिस तरीके से कोविड के टाइम हुआ था टेलीकॉम सेगमेंट पूरे इंडस्ट्री का बैकबोन हुआ था, पूरे देश का बैकबोन हुआ था, ठीक उसी तरीके से आने वाले जो टाइम है वो टेक्नोलॉजी ड्रिवन होने वाला है और इस तरीके का ह्यूज टैक्सेशन अगर कम ना किया जाए तो किस तरीके से सस्टेन कर पाएंगे ये सारे टेलीकॉम कंपनी, ये सोचने वाली बात है। तो आज के डेट के अंदर यही सारा अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नया जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।